Hello my dear lovely students, how are you doing? Hope you all are fine and preparing hard for CUET 2022. और उसी हार्ड प्रिपरेशन में हम अपना हार्ड एफर्ट डालने आ गए हैं और ऐसे टॉपिक हम अभी कवर कर रहे हैं जो हमें, अ, बोर्ड के रेगुलर क्लासेस में या जो रेगुलर कोर्स था उसमें था नहीं आपका, तो इन चैप्टर्स को एक बार देखना ज़रूर बनता है बिकॉज CUET में सारे आ रहे हैं, राइट। तो देखते हैं बच्चों <clears throat> क्या है ऐसे अपने, अ, टॉपिक्स, जैसे कि आज का टॉपिक है मेरा प्लांट ब्रीडिंग। तो देखो ये जो चैप्टर है ना, जो भी चैप्टर्स डिलीट किए गए थे या जो भी अभी हम करने वाले हैं, these all are very general common chapters. एक बार लर्निंग लर्निंग माँगता है ये, तो एक बार लर्न कर लोगे ना तो आराम से सॉर्ट आउट रहेगा मैटर, ठीक है। तो करते हैं बच्चों। अ, so traits that breeders try to incorporate in plant. तो पह-, उसके लिए आपको सबसे समझना होगा पहले कि प्लांट ब्रीडिंग क्या है। तो प्लांट ब्रीडिंग जो है, जब आप इस चीज़ को पढ़ते हैं तो क्या समझना होगा। तो देखो हमें बेसिकली प्लांट ब्रीडिंग में best quality, uh, male and best quality female को हाइब्रिडाइज कराना है, फाइन। और इसके ब्रीडिंग का बेसिक तो हम समझ ही चुके हैं कि हम या तो आउट इन ब्रीडिंग करेंगे या आउट ब्रीडिंग करेंगे, बट वो टोटली डिपेंड करता है हमें क्या चाहिए। तो जब हम हाइब्रिडाइज करेंगे, आपने ग्रीन रेवोल्यूशन सुना ही होगा। ग्रीन रेवोल्यूशन से देखो अपना चैप्टर है strategies for enhancement in food production. तो ऐसी क्या स्ट्रैटेजीज अपनाई गई थी जिससे प्लांट, अ, ब्रीडिंग जो है, मतलब फूड प्रोडक्शन जो है वो इंक्रीज रहे, ठीक है। तो इंडिया, अ, जो है वो ग्रीन रेवोल्यूशन हुआ था, ठीक है, और इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ था, एज इन, अ, जो क्रॉप प्रोडक्शन था वो बहुत इंक्रीज हुआ था, ठीक है। और ये टोटली डिपेंडेंट था प्लांट ब्रीडिंग पे, ठीक है, टोटली, टोटली ये प्लांट ब्रीडिंग पर ही डिपेंडेंट था। तो प्लांट ब्रीडिंग में एग्जैक्टली क्या कंसिडर किया जाता है, ठीक है। तो प्लांट ब्रीडिंग में मेनली देखा जाता है कि हमारा जो वैरायटी हो, एक तो हो हाई रेजिस्टेंट, ठीक है, हाई रेजिस्टेंट हो, अ, हाईली रेजिस्टेंट हो डिजीज से, इन टर्म्स ऑफ डिजीज, और हाई यील्डिंग, ठीक है। So highly resistant against diseases and high yielding varieties होने चाहिए। तो if they are so then they are perfect for breeding program. तो उसमें ब्रीड करवाएँगे बेस्ट क्वालिटी दोनों को, जब ब्रीड कराते हैं तो बेस्ट वैरायटी आएगी, ठीक है बच्चों। अब वही है ग्रीन रेवोल्यूशन, इसी से आया था, इसी टेक्निक से आया था। तो जब हम प्लांट ब्रीडिंग करवाएँगे तो ऐसी क्या चीज़ें हैं जिन पे हम ध्यान देंगे, तो मैंने जैसे लिखा है बोर्ड पे, इन चीज़ों का ही हम ध्यान देते हैं बच्चों, ठीक है।
और इससे क्या है, प्योर लाइंस, मतलब हम इससे क्या करेंगे, एक तो हम डिजीज़ रेजिस्टेंट बनाएंगे, हाई यील्डिंग वैरायटी बनाएंगे, न्यूट्रिशनल क्वालिटी भी देखेंगे कि भाई न्यूट्रिशनल क्वालिटी हम बढ़ा सकें तो बहुत ही बढ़िया, ठीक है। Increased tolerance to environmental stresses, ये भी ध्यान देना होता है, मतलब हमारा जो वैरायटी हो increase tolerance to environmental stresses, तो हमारा जो वैरायटी हो वो ये सारी चीज़ें अगर एक क्वालिटी उसमें आ जाएगा तो वो आराम से कहीं भी सरवाइव कर जाएगा, लॉस्ट नहीं होगा क्रॉप्स का, इस तरीके से। अब जैसे कि सैलिनिटी है, ड्रॉट है, ज़रा सा ड्रॉट आया नहीं कि प्लांट सूखने लग जाते हैं, प्लांट जो है वो, अ, ख़राब होने लग जाते हैं, तो ये चीज़ें ना हो, ठीक है, तो ये चीज़ें ना हो, ठीक है। तो इसके लिए हम ब्रीडिंग टेक्निक्स अपनाएंगे जिससे कि हाईली रेजिस्टेंट वैरायटी आ जाए, हाई यील्डिंग वैरायटी आ जाए, न्यूट्रिशनल क्वालिटी भी इम्प्रूव होए और एनवायरमेंटल स्ट्रेसेस से टॉलरेंस मिल जाए, ठीक है। तो इससे क्या है, जैसे अब, अ, सैलिनिटी है, कहीं एरिया में कहीं सैलिनिटी ज़्यादा हो तो प्लांट ग्रो ही ना करे तो क्या फ़ायदा, फिर मेहनत भी लग जाए और ग्रोथ भी नहीं होती है, ठीक है। तो ऐसी कंडीशंस को झेल जाए, मान लो कहीं सूखा ही पड़ गया, ज़रा सा सूखा पड़ा नहीं, प्लांट ख़त्म, तो फिर क्या फ़ायदा हुआ। तो ऐसे को थोड़ा सा you know एक ये लोग फेस कर जाए, ये लोग विथस्टैंड कर जाए, ऐसी वैरायटी हमें चाहिए। ज़रा सा एरिया चेंज हुआ नहीं तो भी नहीं वो ग्रो कर पाते हैं, तो ऐसी चीज़ें नहीं चाहिए हमें, क्या सॉलिड वैरायटीज़ चाहिए। उसके लिए ब्रीडिंग कराना ज़रूरी है। और ये क्वालिटी, यही चीज़ें यहाँ लिखा हुआ है कि क्या हम प्लांट ब्रीडिंग जब कराएंगे तो हम क्या ढूंढ रहे हैं उसमें, हम क्यों करवा रहे हैं। तो हम करवाएंगे एक तो हाई यील्ड के लिए, better quality of produce, quality wise अच्छा हो, अब क्वालिटी एज इन न्यूट्रिशन हो गया, अ, ये सारा कुछ आ जाएगा, ठीक है। Increase tolerance to environmental stress, stresses में आ जाता है अपना सैलिनिटी, कि सॉइल सैलिनिटी अगर ज़्यादा हो तो भी ग्रोथ नहीं जो कर पाते हैं, तो वो ना हो, ड्रॉट इन चीज़ों को झेल जाए, पैथोजन से रेजिस्टेंट हो जाए, इंसेक्ट पेस्ट इन सब से रेजिस्टेंट होता कि मतलब हम लगाएं उसको सॉइल में और वो हमें अच्छा सा यील्ड दे के जाए, इस बीच में जो भी उसकी प्रॉब्लम्स हैं वो, वो प्रॉब्लम ना हो उसके साथ में, इसलिए हमें ऐसी क्वालिटीज़ चाहिए, इसके लिए ब्रीडिंग करवानी पड़ेगी। और अपना चैप्टर भी है फूड एनहांसमेंट, ठीक है, क्योंकि क्रॉप प्रोडक्शन बढ़ाना है तो ये सारी क्वालिटीज़ हमें इनकॉर्पोरेट करनी पड़ेंगी वाया प्लांट ब्रीडिंग। फाइन बच्चों, कैसे करेंगे? तो आ गया ये आपका steps in a plant breeding. तो सबसे पहले germ plasm collection is the first step. Germ plasm क्या है, देखो ब्रीड करना है।
आपको मैं बार-बार कह रही हूँ, बेस्ट क्वालिटी के दो वैरायटी लेने हैं अपने को, जो एक मेल होगा एक फीमेल होगा, और फिर क्रॉस कराएँगे हम उसको। अब बेस्ट क्वालिटी जब लोगे, कहाँ से लोगे? ऐ कहीं से तो नहीं उठा सकते हो। तो वो जो बेस्ट क्वालिटी होगा वो हम कहाँ से लेंगे? जर्म प्लाज्म। एज इन कि मान लो कोई वीट है, मेज़ है, राइस है, तो आप वीट की जितनी अवेलेबल वेराइटीज़ है, चाहे वो वाइल्ड वेराइटी है जो हम नहीं खाते हैं, लेकिन वैरायटी तो है, उसकी भी तो कुछ तो क्वालिटी होगी ढंग की, समझ रहे हो? ऐसा नहीं है कि वाइल्ड जंगली वैरायटी है तो उसको तो नहीं खाते हैं तो उसको नहीं छुएँगे, ऐसा नहीं है। उसमें भी कुछ क्वालिटीज़ होती हैं जो अच्छा होता है। तो इस तरीके से पहले तो जितनी वीट की अवेलेबल वैरायटी है उसको कलेक्ट करो, that is called germ plasm collection. समझ रहे हो कि अवेलेबल जितनी हमारे पास कलेक्शन है, चाहे वो वाइल्ड वैरायटी हो, चाहे वो, अ, रिलेटिव्स हो या कोई कुछ भी हो, ठीक है। सो इसमें एंटायर कलेक्शन आ जाता है, एंटायर कलेक्शन ऑफ प्लांट्स या फिर उनके सीड्स जिसमें डिफरेंट डाइवर्स एलील्स अवेलेबल हो, वो कलेक्ट किया। अब जब वो कलेक्ट कर लोगे तो अगला स्टेप क्या हो जाएगा? सिंपल सा है, बहुत इजी स्टेप्स है, कॉमन सेंस वाले स्टेप्स हैं। आपने जब भीड़ इकट्ठा कर लिया कि क्या करना है, मतलब ये, ये जो अवेलेबल जर्म प्लाज्म है इनमें से हमें अब क्या करना रहेगा, evaluation and selection of parents, कि आपको क्या चाहिए, आप किस चीज़ के लिए ब्रीडिंग करवा रहे हैं। तो उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए, अ, यहाँ पर ढूंढेंगे पेरेंट्स कौन से होने वाले हैं हमारे, मतलब which two qualities are we looking for, तो उसके लिए जो दोनों अवेलेबल पेरेंट्स होंगे हम उनको सेलेक्ट करेंगे। So after the whole collection is done, मान लो मुझे बच्चों का कंपटीशन ही कराना होता है, तो सबसे पहले तो मैं, अ, क्लास 10 का कंपटीशन कराना है, तो जितने सेक्शन है, मान लो 6 सेक्शन है 10th के, सबको पहले इकट्ठा करेंगे और फिर उनमें से सिलेक्ट करेंगे कि कौन से बच्चों को लेना है। बस कुछ ऐसा ही हो रहा है, पहले सारा कलेक्ट करो, कलेक्ट करने के बाद में इवैल्यूएट करो भाई आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, उस हिसाब से आप पेरेंट सेलेक्ट करेंगे। जैसे ही पेरेंट सिलेक्शन डन हो जाएगा, दो पेरेंट ले लिया हमने, उसके बाद में cross breeding of selected parents. अब क्रॉस ब्रीडिंग कैसे करवाएँगे बच्चों, तो आपने चैप्टर 2 में पढ़ा था ना इमैस्कुलेशन, बैगिंग, टैगिंग। तो क्रॉस ब्रीडिंग जब आप करवाओगे तो अगर बाइसेक्सुअल प्लांट है तो इमैस्कुलेशन करेंगे, अगर यूनिसेक्सुअल है तो इमैस्कुलेशन की ज़रूरत नहीं है, बस वो डायरेक्ट हम पॉलिनेशन करवा देंगे डिज़ायर्ड जो भी हमारा सेलेक्टेड मेल पेरेंट होगा। तो ऐसे करके हमने क्रॉस ब्रीडिंग करवा दी, ठीक है। अब क्रॉस ब्रीडिंग करवा दी तो पॉलिनेशन हो गया, अ, फर्टिलाइजेशन हो गया। आफ्टर दैट क्या होएगा, after that selection and testing of superior recombinants, ठीक है।
तो सिलेक्शन ये अपने आप में यहाँ ये पूरा जो स्टेप है ना बच्चों, देखने में बहुत आसान सा लग रहा है, ठीक है भीड़ इकट्ठा कर लो, जर्म प्लाज्म कलेक्ट कर लिया हमने, फिर सिलेक्शन ऑफ पेरेंट्स कर लिया, क्रॉस ब्रीडिंग करवा दी, मतलब वो पॉलिनेशन, उसके बाद में ऑफस्प्रिंग आ गया। ऑफस्प्रिंग को भी आप सारों को यूज़ नहीं करोगे, will use selection and testing of superior recombinants, मतलब बेहतर, मान लो हमने हंड्रेड करवाए हैं तो हंड्रेड के हंड्रेड, मतलब हंड्रेड क्रॉसिंग्स करवाए हैं तो उसके जितनी भी प्रोजनीज होंगी, फॉर एग्जांपल हंड्रेड क्रॉसिंग्स के हंड्रेड ऑफस्प्रिंग आए फॉर एग्जांपल, तो सारे के सारे जो है वो आपको सक्सेसफुल रेट दे दे ऐसा ज़रूरी नहीं है। अगर सौ करवाए हैं, सौ है तो कुछ पाँच ही ऐसे होंगे या दस ही ऐसे होंगे, मतलब इट्स वेरी लेस, तो उनको ढूंढना। अब ऐसे थोड़ी ना, मतलब वो लोग तो हमें क्या देंगे, इसके बाद का जो रिजल्ट आएगा वो क्या आएगा, सीड्स आएंगे ना, इसके जो रिजल्ट होगा। तो इसका सीड कलेक्ट करके आप selection and testing of superior recombinant कैसे करोगे, इनके सीड्स को कलेक्ट करोगे, फिर इनको ग्रो करोगे और ग्रो करके बाकायदा चेक करेंगे कि जो क्वालिटी हमें चाहिए वो आया या नहीं आया। अब आप सोचो कितना टीडियस प्रोसेस है, इट्स नॉट दैट ईजी। तो सारे सीड्स को कलेक्ट करा, ग्रो करा, फिर चेक करा कि जो क्वालिटी हमें चाहिए, जिस भी क्वालिटी के लिए आपने उसको ब्रीड कराया है वो क्वालिटी कितनों में आया, वो चेक कर लिया। एक बार जब वो चेक किया तो उसकी प्रॉपर बाकायदा मार्केट में लॉन्च से पहले हम उसकी टेस्टिंग कर लेंगे ढंग से, and then release and commercialization of new cultivars. यानी कि जब एक बार हम सेटिस्फाई हो गए कि हाँ हमें जो क्वालिटी चाहिए वो आ गया है and it is fine, then इसको फिर मार्केट में कमर्शियलाइज कर देंगे। आई होप यू अंडरस्टूड बच्चों। तो इस तरीके से आ, पूरा प्लांट ब्रीडिंग किया जाता है। अपने आप में बहुत टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है, एक एक चीज़ चेक किया जाता है, एक एक चीज़ टेस्टिंग में, मतलब इरिगेशन कैसा उसका हुआ, उसका जो भी फर्टिलाइज़र और जो भी आ, करते हैं पेस्टिसाइड वगैरह, उसका कितना इम्पैक्ट आ रहा है, कितना देना पड़ रहा है, यू नो सारी चीज़ें चेक होती हैं। उसके बाद में उनको सब करके देन कमर्शियलाइजेशन की जाती है। अब ये जो है, this talks about varieties, these are uh, the different uh, high yielding varieties जो इंडिया में डेवलप हुए हैं, ठीक है, of wheat, rice, sugar cane and millets. तो आपको बस नेम्स लर्न करने रहेंगे बच्चों यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि देखो ये जो एग्रीकल्चर है ये इंडिया का thirty three percent G D P acquire करता है, so it's a huge industry, समझ में आया? तो बहुत ज़्यादा मतलब 62% पॉपुलेशन इसमें इन्वॉल्व है, तो it's, it's like very responsibility का काम। तो ये सारे अब डेवलप हुए हैं, इसमें वैरायटी के बस नेम्स ध्यान रखना। जैसे वीट एंड राइस है तो 1960 से 2000 के पीरियड में वीट प्रोडक्शन जो है वो 11 मिलियन, ये फैक्ट्स है, फैक्ट्स लर्न करो, 11 मिलियन टन से 75 मिलियन टन, सोचो कितना वुपिंग जंप है। And wheat while rice production 35 million से 89.5, 90 पकड़ लो, कितना वुपिंग जंप हो रहा है। So this was due to, क्यों हुआ, semi dwarf varieties of wheat and rice, अ, जो है वो लाया गया। सेमी ड्वार्फ के बच्चों मैं बता दूं आपको क्वालिटी क्या है। सेमी ड्वार्फ यानी कि बहुत ज़्यादा हाइट भी नहीं है और बहुत ज़्यादा छोटा भी नहीं है, सेमी ड्वार्फ है, ठीक है। तो इसका फ़ायदा ये होता है कि, अ, ज़्यादा जो तूफ़ान या, अ, जो भी ये स्टॉर्म्स वगैरह आते हैं, ठीक है, तो उन सब में ये ज़्यादा नुकसान नहीं होता, बिकॉज टॉल हाइटेड अगर होगा तो it will easily fall down due to the storms that comes, ठीक है। तो सेमी होने के कारण ये फॉर्म रहता है एंड डिजीज़ वगैरह भी कम इनको लगती हैं। तो the height is like very, uh, you know favourable for growth. So wheat and rice का यही सेमी ड्वार्फ वेराइटी की वजह से ग्रो-, uh, प्रोडक्शन बहुत बढ़ गया। देख ही रहे हो आप कहाँ से कहाँ पहुँचा। एंड नॉर्मन ई बोरलॉग जो थे in national centre for wheat and maize में थे, उन्होंने क्या किया, semi dwarf variety of wheat develop किया। तो इंडिया ने क्या किया 1963 में बहुत वेराइटीज़ निकाली, जैसे कि सोनालिका एंड कल्याण सोना, ये वीट के high yielding and disease resistant variety थे जो इंडिया के वीट ग्रोइंग बेल्ट में इंट्रोड्यूस किया गया, ठीक है। और राइस की भी वैरायटी जो है semi dwarf, that is I R eight, वो, अ, इंटरनेशनल रिसर्च इरी में डेवलप किया था फिलीपींस में, and Taichung native one from Taiwan, तो ये इंट्रोड्यूस किया गया 1966 में, एंड, uh, जया एंड रत्ना जो है वो इंडिया में डेवलप किया गया। तो ये आपको नेम्स लर्न करने रहेंगे। Similarly sugar cane saccharum barberi जो था वो नॉर्थ इंडिया में ग्रो होता था। अब इसका प्रॉब्लम ये था कि शुगर कंटेंट तो कम था लेकिन यील्ड अच्छा था। और tropical canes grown in South India जो था ऑफिसिनेरम वाला शुगर केन, वो थिकर स्टेम था, हाई, अ, शुगर कंटेंट था, लेकिन नॉर्थ इंडिया में ऑब्वियसली ग्रो नहीं कर पाता नॉर्दर्न कंडीशंस में। तो आइडिया क्या निकाला, दोनों को क्रॉस कराया। क्रॉस करने के बाद में दोनों की ये जो क्वालिटीज़ है, इसकी, अ, हाई यील्ड और इसका, अ, शुगर कंटेंट, ये दोनों कंबाइन हुआ, एक नया वैरायटी आया जो कि इजीली अब देखो थिक स्टेम भी आया, हाई यील्ड आ गया, थिक स्टेम आ गया, हाई शुगर आ गया and ability to grow in North India, सारी क्वालिटीज़ कंबाइन हो गई उसके अंदर। तो फिर शुगर केन की जो प्रोडक्शन है वो भी इंक्रीज हुआ। देन, uh, Millets, hybrid maize, jowar, bajra have been successfully developed in India and hybrid breeding have led to development of several high yielding. वही बात है कि जितनी भी ये ग्रेन्स हैं, इन सारे ग्रेन्स में high yielding disease resistance varieties खूब अब डेवलप कर ली गई हैं by crossing the best varieties. तो ये तो आपको नेम्स लर्न करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि यहाँ वेराइटीज़ के नेम्स दे रखे हैं। तो ये क्या था, हाई यील्डिंग वेराइटीज़ थे। अब देखो methods for, uh, breeding for disease resistance. तो मेथड्स तो सेम आ जाएंगे क्योंकि क्रॉप ब्रीडिंग है तो कोई, uh, डिफरेंट मेथड तो यूज़ नहीं होगा। It's same as the previous one जो हमने पढ़ा था, स्टेप्स वही आ जाएंगे कि, uh, जर्म प्लाज्म स्क्रीन किया, hybridization of selected parent, selection of hybrid and testing वाला जो हमने ये पढ़ा था ना टेक्निक, यही आ जाएगा। ठीक है, तो बस आप इसमें ये देखो कि इस टेक्निक के थ्रू इन्होंने डिजीज रेजिस्टेंट वेराइटीज़ क्या-क्या डेवलप करी। सो वीट की वेराइटी जो है वो हिमगिरी आ गया, जो leaf and stipe rust hill bunt नाम के बीमारियों से रेजिस्टेंट हो चुका है। ब्रासिका जो मस्टर्ड होता है हमारा, राई जो बोलते हैं, वो पूसा स्वर्णिम वेराइटी है, वो वाइट रस्ट से रेजिस्टेंट हो चुका है। कॉलीफ्लावर, काउपी, चिली, ये सब इनके ये वेराइटी के नेम्स हैं और ये किस किस बीमारियों से रेजिस्टेंट है वो इनके नेम्स यहाँ दे रखे हैं। जैसे black rot and, uh, blight, black rot, bacterial blight से पूसा कोमल जो काउपी की वेराइटी है, Pusa Sadabahar, chilli mosaic virus, tobacco mosaic, leaf curl, इन सब से रेजिस्टेंट हो चुका है। और यही वो बीमारियां हैं जिससे प्लांट ज़्यादा से ज़्यादा सफ़र करते हैं। तो already they are resistant to these diseases. तो और मेथड्स जो है, मेथड्स ये आ गया आपका सेम एज स्टडीड। ठीक है, स्टडीड क्या, सेम एज स्लाइड जो प्रीवियस स्लाइड जो था, सेम एज प्लांट ब्रीडिंग। तो बात तो वही है ना, ब्रीडिंग आप करोगे तो ऐसे ही करोगे ना, कौन सा नया टेक्निक लाओगे। तो ये वो हो गया। तो आपको बस याद रखना है, मेन है आपको ये डिजीजेज और ये वैरायटी लर्न करना, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो टेबल अच्छे से याद कर लेना। आफ्टर दिस एक और न्यू टेक्निक आती है, that is called mutation breeding. ठीक है, सो म्यूटेशन क्या है? Mutation is a process, uh, by which genetic variations are created, दो changes in base sequence within gene. तो म्यूटेशन ब्रीडिंग अपने आप में एक बहुत इंटरेस्टिंग प्रोसेस है या बहुत इंटरेस्टिंग टेक्निक है, क्योंकि कन्वेंशनल ब्रीडिंग के अपने नुकसान है। कन्वेंशनल ब्रीडिंग जो है वो टाइम कंज्यूमिंग होगा और श्योरिटी नहीं है, ठीक है। तो म्यूटेशन जो है ये थोड़ा सा एक अपने आप में मतलब रेवोल्यूशनरी टेक्निक हो जाता है, क्योंकि कन्वेंशनल ब्रीडिंग जो है वो डिजीज़ रेजिस्टेंट जीन वगैरह कम अवेलेबल होते हैं, ठीक है। तो यहाँ जानबूझ के म्यूटेशन इंड्यूस करा के उनमें चेंज लाना, अब इसमें भी हालाँकि श्योरिटी वाली बात तो इनमें भी आ जाती है, क्योंकि म्यूटेशन इंड्यूस कराते हुए ये सडन रैंडम चेंजेस होते हैं, हमें नहीं पता होता कि वो जो चेंज हम चाह रहे हैं वो आया ही आया, ये हमें नहीं पता होता। बट हम क्या करेंगे कि वो डिजीज़ रेजिस्टेंट वैरायटी क्रिएट करना है तो हम एक ये भी तरीका अपनाते हैं कि हम जानबूझ के म्यूटेशन इंड्यूस कराएँ इनमें, ठीक है, बाय यूजिंग गामा रेडिएशन जानबूझ के म्यूटेशन इंड्यूस कराएँ। म्यूटेशन आप जानते हो sudden random changes in the gene sequence है ना, विद इन जीन्स। तो जब हम करवाते हैं और जब चेक किया तो देखा कि वही म्यूटेशन आ गया जो हम चाहते हैं, फिर उसकी ब्रीडिंग करा दी। अब जैसे कि इन्होंने mung bean resistance to yellow mosaic virus and powdery mildew were induced by mutation, जानबूझ के म्यूटेशन इंड्यूस करके जीन में ऐसे चेंजेस लाए कि वो जीन जो चेंज हुआ वो they became resistant to yellow mosaic virus and powdery mildew जो फंगस होते हैं उनसे बिल्कुल रेजिस्टेंट हो गए, ठीक है। तो आर्टिफिशियली ये वही है कि they result in creation of new character और trait not found in the parental type. और कैसे किया जाता है? By artificially inducing mutation by use of chemical and radiations, ठीक है। तो इस तरीके से हम म्यूटेशन ब्रीडिंग करवाते हैं। Very important topic, so learn the example. Fine बच्चों। नाउ इसी के प्रोसेस में नेक्स्ट जो हमारा आता है वो है plant breeding for developing resistant to insect pest, ठीक है। तो बहुत सारे ऐसे प्लांट है जो वैरायटी है जो इन सब इंसेक्ट पेस्ट से रेजिस्टेंट है। तो ब्रीडिंग किस लिए करवा रहे हो? मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले ही बताया था कि आपका पर्पस क्या है ब्रीडिंग का, हम क्या चाह रहे हैं ब्रीडिंग से, वो इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो ब्रीडिंग पर्पस अगर हमारा डिजीज़ रेजिस्टेंट बनाना है तो तकनीक वही रहेगा, लेकिन एम हमारा कि हाँ नहीं फ़िलहाल डिजीज़ रेजिस्टेंस पे फोकस करना है। सिमिलरली यहाँ पर इंसेक्ट पेस्ट से रेजिस्टेंट करना है तो ब्रीडिंग टेक्निक वही आ जाएगा। बाकी जो रिज़ल्ट है वो ये है, जैसे कि ब्रासिका जो अपना मस्टर्ड है वो उसका वेराइटी है Pusa Gaurav and this is resistance to aphids. And flat bean जो है पूसा सेम टू एंड थ्री, ये jassids, aphids and fruit borer. And भिंडी जो ओकरा है Pusa Sauni and Pusa A four, ये शूट एंड फ्रूट बोरर इनसे रेजिस्टेंट हैं। सो रिमेंबर कि डिजीज़ रेजिस्टेंट में कौन-कौन सी वैरायटी किससे रेजिस्टेंट है, म्यूटेशन ब्रीडिंग क्या है, देन कौन से इंसेक्ट पेस्ट से कौन सा प्लांट रेजिस्टेंट हो चुका है, all these things you have to learn बच्चों। तो ये ध्यान से इनका जो वैरायटी है इनको लर्न कर लेना आप, ठीक है। तो ये तो हो गया plant breeding for developing resistant to insect pest. अब आप इतना पढ़ो क्योंकि लर्निंग का काम मैंने बहुत सारा बता दिया है आपको, तो आप इनको लर्न करो और मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। वहाँ पर हम क्या करेंगे, चैप्टर को रैप अप कर लेंगे और उसके आगे फिर इससे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो सकते हैं, जो प्रैक्टिस एक्सरसाइजेज हैं, वो हम देख लेंगे। तब तक के लिए all take care and good bye children, bye bye.